Children, it's our activity time. बच्चों, आज हमने विंटर सीजन को पढ़ा है और अब हम उससे रिलेटेड एक एक्टिविटी करेंगे। हम बनाएंगे एक snowy डे। तो उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए? हमें चाहिए एक शीट, कुछ स्टिक्स और फेविकॉल या ग्लू, चीज़ें पेस्ट करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम स्टिक्स पर ग्लू अप्लाई करेंगे, ठीक है। हम स्टिक्स पर ग्लू अप्लाई करके इन्हें एक ट्री के शेप में पेस्ट करेंगे। ओके, आप उन स्टिक्स को अपने अकॉर्डिंग तोड़ लीजिए और उसके बाद उन पर ग्लू अप्लाई कीजिए। तो अब हम ट्री की ब्रांचेस बनाएंगे। तो हम वन बाय वन करके ये स्टिक्स जो है वो पेस्ट करते जाएंगे। बच्चों, जब स्नोफॉल होता है तो ट्री की जो लीव्स हैं वो झड़ जाती हैं, वो गिर जाती हैं और ट्री, अ, जो है विदाउट लीव्स ऐसे सूखे वाले होते हैं। तो हम एक सूखा ट्री बनाएंगे विदाउट लीव्स। तो हमने लगभग सारी स्टिक्स जो है पेस्ट कर दी है और ये लास्ट स्टिक हम और पेस्ट कर देते हैं। So it will look like a tree now. अब हमें करना है स्नोफॉल। तो हमें चाहिए पोस्टर कलर, वाइट कलर। आप कोई भी वाइट कलर यूज़ कर सकते हैं, वाटर कलर। आप फिंगर टैप करेंगे, ओके, फिंगर प्रिंटिंग। आप फिंगर पे अपना कलर लेंगे और उसके बाद उसको रैंडमली टैप करते जाएंगे और अपने फिंगर का इम्प्रेशन पेपर पर देते जाएंगे, ओके। और नीचे की तरफ हम थोड़े ज़्यादा वाले इम्प्रेशंस देंगे, ओके, पास पास, क्योंकि नीचे जो है वो स्नो इकट्ठी हो गई है, बहुत सारी स्नो जो है वो इकट्ठी हो गई है। तो हम लोगों ने अपना जो विंटर सीन है वो कंप्लीट कर लिया। हमारा snowy डे रेडी है। अब आपकी बारी।
आपको भी अपना ऐसा ही snowy डे क्रिएट करना है। आप इसे ऐसे भी बना सकते हैं या आप अपनी क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग इसको आप जैसा चाहे वैसा बना सकते हैं। ओके।